Hello everyone, welcome to Genius Mentors. My name is Simran Sehgal. बच्चों आज के इस लेक्चर में हम करेंगे class 10th economics chapter 1 और चैप्टर का नाम है डेवलपमेंट। बच्चों इस चैप्टर के अंदर हम डेवलपमेंट से जुड़ी हुई कुछ बातें सीखने की कोशिश कर रहे हैं। वन बाय वन हम सीख रहे हैं कि किस तरीके से एक इंडिविजुअल की डेवलपमेंट के लिए हम क्या-क्या चीज़ें कंसीडर करते हैं कि हम एक इंडिविजुअल की डेवलपमेंट को कंसीडर कर सकें। फिर हमने देखा कि पूरी कंट्री की डेवलपमेंट हम किन-किन टर्म्स में मेजर कर सकते हैं, कि एक कंट्री जो है वो डेवलप्ड कंट्री कब कंसीडर की जाती है, मींस नेशनल डेवलपमेंट के रिगार्डिंग भी हमने देखा कि हर पर्सन के अलग-अलग पॉइंट ऑफ व्यूज हैं। हमने देखा कि जब हमने इंडिविजुअल डेवलपमेंट की बात करी तो हर पर्सन की लाइफ सिचुएशन अलग है, उनके गोल अलग हैं, जिसकी वजह से डेवलपमेंट के रिगार्डिंग जो उनका पॉइंट ऑफ व्यू है वो हर पर्सन का अलग-अलग है। ठीक है, फिर हमने बात करी नेशनल डेवलपमेंट की, तो हमने ये देखा कि अलग-अलग कंट्रीज की डेवलपमेंट के रिगार्डिंग भी अलग-अलग लोगों के डिफरेंट नोशंस हैं, यानी कि उनके डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यूज हैं। ठीक है, क्योंकि हर पर्सन का गोल अलग है, जो उसका गोल होगा वही फुलफिल करवाने के लिए ही वो डेवलपमेंट को, डेवलपमेंट का मीनिंग लेकर चलेगा। कि किसी पर्सन का गोल है कि किसी कंट्री में क्वालिटी एजुकेशन हो, तो अगर उस कंट्री में क्वालिटी एजुकेशन हो जाएगी तो यानी कि उसके पॉइंट ऑफ व्यू से कंट्री डेवलप्ड मानी जाएगी। कोई अदर पर्सन है जो ये चाहता है कि कंट्री में रोड बिल्कुल बहुत ही अच्छे रोड बन जाए, स्मूथ रोड बन जाए, तो कंट्री डेवलप्ड मानी जाएगी। तो यानी कि उस पर्सन के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर उसका गोल अचीव हो जाएगा तो कंट्री डेवलप्ड हो जाएगी। तो यानी कि कंट्री के डेवलपमेंट के रिगार्डिंग भी हर पर्सन का point of view different different होता है। हमने अब तक यही पढ़ा। फिर हमने पढ़ा बच्चों, लास्ट क्लास में हम डिस्कस कर रहे थे कि अलग-अलग कंट्रीज को कंपेयर कैसे करते हैं। देखो बच्चों, हम ये टॉपिक कर रहे थे, यहाँ तक कि हमने अब, अब तक अपने सारे टॉपिक कवर कर लिए हैं। How to compare different countries और स्टेट्स हमने सीखा। लास्ट क्लास में हमने सीखा कि कंट्रीज को और स्टेट्स को कंपेयर करने के लिए हम क्या-क्या मेजर्स, क्या-क्या क्राइटेरिया लेके चलते हैं। बच्चों पहले आप अपनी बुक ओपन करो, बुक और पेन लेकर बैठो, पेन या पेंसिल, उसमें अंडरलाइन करनी है आपने जो जो लाइंस, जो जो टॉपिक्स हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, अपनी बुक का पेज ओपन कर लो जहां पर आपको ये टॉपिक गिवन होगा। ठीक है, तो बच्चों हमने लास्ट क्लास में क्या डिस्कस किया था कि डिफरेंट कंट्रीज और स्टेट्स को कंपेयर करने के लिए पहले हमने बात करी कि हम टोटल इनकम लेके चलते हैं। जनरली आप किसी नॉर्मल पर्सन से पूछोगे तो वो क्या कहेगा आपको कि, अ, अलग अलग कंट्रीज की इनकम के बेसिस पे हम कंपेयर कर लेते हैं कि कौन सी कंट्री डेवलप्ड है और कौन सी अंडर डेवलप्ड है। यानी कि हम ये मानकर चलते हैं कि जिस कंट्री की टोटल इनकम ज्यादा होगी वो कंट्री डेवलप्ड होगी और अनदर कंट्री जिसकी इनकम कम होगी वो कंट्री अंडर डेवलप्ड होगी। हम ये जनरली लेके चलते हैं, लेकिन this is not a useful measure to compare different countries. Actual में हमें क्या मेजर लेके चलना होता है, क्या क्राइटेरिया लेके चलना होता है? एवरेज इनकम। एवरेज इनकम का मतलब होता है, एवरेज इनकम को बच्चों हम पर कैपिटा इनकम भी बोलते हैं। एवरेज इनकम का मतलब उस कंट्री की जो टोटल इनकम होगी उस टोटल इनकम को हम टोटल पॉपुलेशन से डिवाइड करेंगे कि उस कंट्री की टोटल पॉपुलेशन कितनी है, इससे हमें इनकम पर हेड पता चलेगी। इनकम पर हेड को ही हम क्या बोलते हैं, पर कैपिटा इनकम और एवरेज इनकम। ठीक है बच्चों, तो हम कह रहे थे, हमने लास्ट क्लास में ये डिस्कस किया था कि इस तरीके से, इस फॉर्मूले से हम एवरेज इनकम निकालते हैं अलग अलग कंट्रीज की, एंड then हम एवरेज इनकम के बेसिस पे कंपेयर करते हैं कि कौन सी कंट्री डेवलप्ड है और कौन सी अंडर डेवलप्ड है। यानी कि एक पर्टिकुलर कंट्री लेंगे, उस कंट्री की टोटल इनकम जितनी भी होगी, मींस हर पर्सन के द्वारा जो भी इनकम कमाई जा रही है उसको हम एक्यूमुलेट कर लेंगे, वो क्या निकल के आएगी, वो उस कंट्री की टोटल इनकम कैलकुलेट हो जाएगी। ठीक है, उस टोटल इनकम को हम क्या करेंगे, नंबर ऑफ पर्सन उस कंट्री में कितने हैं, उस कंट्री की पॉपुलेशन कितनी है। जैसे हमने लास्ट क्लास में एग्जांपल लिया था, अपनी कन्वीनियंस के लिए हमने एग्जांपल लिया कि कंट्री ए और बी दो ली और दोनों में ही हमने पांच पर्सन लेके चले, उन पांचों की हमने इनकम का टोटल कर लिया, उस total income of the country को हमने पांच मेंबर से डिवाइड कर लिया, यानी कि टोटल पॉपुलेशन से डिवाइड कर लिया। तो इससे हमें क्या पता चला, पर कैपिटा इनकम यानी कि पर पर्सन के द्वारा कितनी इनकम कमाई जा रही है। इसके बेसिस पे हमने कंपेयर कर, किया कि कौन सी कंट्री डेवलप्ड है और कौन सी अंडर डेवलप्ड है। ठीक है, जिस कंट्री के अंदर पर पर्सन के द्वारा ज्यादा इनकम कमाई जा रही है, एक्चुअल में वो कंट्री डेवलप्ड है। क्योंकि एवरेज इनकम से हम एवरेज इनकम को क्यों मेजर लेके चलते हैं, क्योंकि एवरेज इनकम से हमें पता चलता है कि उस कंट्री के लोगों का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग क्या है। उस कंट्री के लोगों का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग हमें कैसे पता चलेगा, जब हमें हर पर्सन की इनकम पता चलेगी। और हर पर्सन की इनकम कैसे पता चलती है, पर कैपिटा इनकम और एवरेज इनकम से। ठीक है, per capita income means income per head, हर मेंबर मींस पॉपुलेशन के हर पर्सन का, आ, की कितनी इनकम है, इससे हमें उस कंट्री के लोगों का रहन सहन पता चलेगा, उस कंट्री का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग पता चलेगा, जिससे हम ये मानकर चलेंगे कि ये कंट्री डेवलप्ड है। ठीक है, फिर हमने एक थर्ड बात हमने ये बात करी थी कि एवरेज इनकम भी सिर्फ सफिशिएंट नहीं होती डिफरेंट कंट्रीज को कंपेयर करने के लिए। Means average income is not sufficient criteria, बल्कि हमें एवरेज इनकम के साथ साथ ये भी कंसीडर करना होता है कि एवरेज इनकम तो कंट्री की ज्यादा है, बट हम देखते हैं कि क्या इनकम का डिस्ट्रीब्यूशन इक्वल है या नहीं है। यानी कि डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम, फर्स्ट हम लेके चलते हैं टोटल इनकम को, सेकंड हम लेकर चलते हैं एवरेज इनकम को, एंड थर्ड पॉइंट हम क्या लेकर चले हैं अब, पहले एवरेज इनकम कंसीडर नहीं करी, देन एवरेज इनकम कंसीडर करी। अब सिर्फ एवरेज इनकम भी सफिशिएंट नहीं है, हमें इनकम का डिस्ट्रीब्यूशन भी कंसीडर करना होता है, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम, कि उस कंट्री के अंदर इनकम का डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है। अगर एवरेज इनकम किसी कंट्री की ज्यादा है और वहां पर इनकम का डिस्ट्रीब्यूशन इक्वल नहीं है तो वो इनकम, वो कंट्री एक्चुअल में डेवलप्ड कंट्री कंसीडर नहीं की जाएगी। एवरेज इनकम ज्यादा तो हो लेकिन साथ ही उस कंट्री में डिस्ट्रीब्यूशन भी, इनकम का सभी लोगों में डिस्ट्रीब्यूशन इक्वल हो, ताकि उस कंट्री में कोई लोग, मतलब पॉपुलेशन के अंदर ना तो कोई बहुत ज्यादा रिच हो ना बहुत ज्यादा पुअर हो, सारे लोग इक्वल लेवल के हैं, तो यानी कि वो कंट्री डेवलप्ड होगी। लेकिन कोई ऐसी कंट्री है जिसके अंदर इनकम का अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है, एवरेज इनकम तो ज्यादा है सपोज किसी कंट्री की, हमने अगर मान लो सिर्फ एवरेज इनकम के बेसिस पे दो कंट्रीज को कंपेयर किया तो एक कंट्री जिसके अंदर एवरेज इनकम ज्यादा है, बहुत ज्यादा है as compare to other country, यानी कि हर पर्सन के द्वारा इनकम जो कमाई जा रही है वो as compare to other country वो ज्यादा है, लेकिन उस कंट्री के अंदर इनकम का अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है, मींस ऑलमोस्ट लोगों की इनकम बहुत कम है और कुछ पर्सन ऐसे हैं, कुछ परसेंट, सपोज टेन परसेंट लोग ऐसे हैं जिनकी इनकम एक्सट्रीमली हाई है। मींस उस कंट्री के अंदर कुछ लोग, पॉपुलेशन का कुछ पार्ट तो बहुत ज्यादा रिच है और पॉपुलेशन का कुछ पार्ट बहुत ज्यादा पुअर है, तो ये अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है इनकम का, तो वो कंट्री डेवलप्ड कंट्री कंसीडर नहीं होगी, भले ही उसकी एवरेज इनकम ज्यादा है बट फिर भी वो डेवलप्ड डेवलप्ड कंट्री नहीं मानी जाएगी। ठीक है, तो आपने एक अनदर क्राइटेरिया क्या कंसीडर करना होता है, अलोंग विद एवरेज इनकम आपने डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम को भी कंसीडर करना होता है डिफरेंट कंट्रीज और स्टेट्स को कंपेयर करने के लिए। हमने यही इस टॉपिक में इन तीन टॉपिक्स के बारे में ही इस पूरे टॉपिक के अंदर डिस्कस किया। ठीक है, सारा का सारा आपको रिवाइज हो गया। अब हम कुछ क्वेश्चंस के आंसर देंगे बच्चों, जो हमने ये टॉपिक सीखा डिफरेंट कंट्रीज और डिफरेंट स्टेट्स को कंपेयर करने वाला, उससे रिलेटेड हम क्वेश्चंस के one by one answer solve करेंगे ताकि आपको ये ज्यादा, ये जो हमने कॉन्सेप्ट सीखा ये और ज्यादा स्ट्रोंग हो जाए आपका। देखो आपकी बुक में ये वाला पेज ओपन करो बच्चों, और साथ के साथ आप अपनी नोटबुक में इनके आंसर्स नोट डाउन करोगे, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, give three examples where an average is used for comparing situations. मतलब कुछ एग्जाम्पल लेने हैं हमने जिनके अंदर हम अलग-अलग सिचुएशंस को कंपेयर करने के लिए हम क्या यूज करते हैं, एवरेज, ठीक है। अगर हम कोई चीज टोटल लेके चल रहे हैं, टोटल चीज को total number of number of person से डिवाइड कर देते हैं तो वो एवरेज निकल के आती है, ठीक है। तो देखो एवरेज को यूज करेंगे हम डिफरेंट सिचुएशंस को कंपेयर करने के लिए, मतलब ऐसा कौन-कौन से सिनेरियोज में हम एवरेज यूज करते हैं। सपोज हमने जस्ट एग्जांपल देना है कि जैसे कि हम average income of two countries, two countries की एवरेज इनकम, सबसे पहले तो हमने यही एग्जांपल ले लिया जो हमने टॉपिक सीखा कि average income of two countries हम लेके चलते हैं दो कंट्रीज को कंपेयर करने के लिए। Average speed of two vehicles हम लेकर चलते हैं दो व्हीकल्स को कंपेयर करने के लिए, ठीक है, ओवर अ डिस्टेंस कि एक पर्टिकुलर डिस्टेंस को कंप्लीट करने के लिए ईच व्हीकल की क्या स्पीड है वो हम लेकर चलते हैं, मतलब उनकी एवरेज स्पीड को कंपेयर करते हैं, हर व्हीकल की एवरेज स्पीड कैलकुलेट करते हैं, जिसकी एवरेज स्पीड ज्यादा होती है उसको हम क्या करते हैं, ज्यादा बेटर कंसीडर करते हैं, ठीक है। Then third is average height of student in two different classes of a school. हमने जस्ट एग्जांपल देना था कि किन किन सिचुएशंस में हम एवरेज को यूज करते हैं अलग-अलग चीजों को कंपेयर करने के लिए। जैसे कि डिफरेंट दो अलग-अलग क्लासेस, एक पर्टिकुलर स्कूल के अंदर दो अलग-अलग क्लासेस हैं, उनके हमने स्टूडेंट्स लिए और दोनों स्टूडेंट्स को हमने कंपेयर किया, तो उनकी जब हम हाइट कंपेयर करते हैं तो उस केस में हम एवरेज हाइट लेकर चलते हैं, ठीक है। तो average height of student in two different classes of school, तो ये हमने एग्जाम्पल दिए कि जहां जहां हम चीजों को कंपेयर करने के लिए एवरेज का यूज करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखो, why do you think average income is an important criteria for development? Average income को आप एक इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया क्यों कंसीडर करते हो डेवलपमेंट के लिए, ठीक है। यानी कि डेवलपमेंट के लिए आप सिर्फ और सिर्फ टोटल इनकम को क्यों, क्यों नहीं कंसीडर करते, एवरेज इनकम को ही क्यों कंसीडर करते हो अलग-अलग कंट्रीज को कंपेयर करने के लिए? क्योंकि टोटल इनकम, किसी कंट्री की टोटल इनकम ज्यादा होगी अगर उसकी पॉपुलेशन ज्यादा है, तो अगर किसी कंट्री की पॉपुलेशन ज्यादा है तो उसकी टोटल इनकम भी ज्यादा होगी, तो क्या हम ये कह देंगे कि वो कंट्री डेवलप्ड है? नहीं। तो इसीलिए हम टोटल इनकम को कंसीडर नहीं करते, हम एवरेज इनकम यानी कि पर हेड यानी कि पर पर्सन ऑफ द कंट्री के द्वारा कितना इनकम अर्न की जा रही है वो हम कंसीडर करते हैं। देखो, it is an important criteria Means average income एक इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है because it tells us what an average person is likely to earn, कि हर पर्सन कितना अर्न कर रहा है उस कंट्री के अंदर। इससे हमें rising standard of living of that particular country हमें पता चलता है। यानी कि उस पर्टिकुलर कंट्री के अंदर जो लोगों का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है उसके बारे में हमें कब पता चलेगा, जब हम उस कंट्री के हर पर्सन की इनकम को देखेंगे। और वो किससे पता चलता है? एवरेज इनकम से, यानी कि पर कैपिटा इनकम से। ठीक है, prosperity of a country depend not only on its national income. National income means total income, और total income means income of all residents of the country. Country के सभी रेजिडेंट्स की इनकम को जब हम एक्यूमुलेट कर देते हैं, कंबाइन कर देते हैं, तो वो हो जाती है टोटल इनकम। ठीक है, तो किसी भी कंट्री की प्रोस्पेरिटी जो है वो उसकी टोटल इनकम पे डिपेंड नहीं करती, बल्कि number of people who would share it. Average को तो हम कंसीडर करते हैं कि हर पर्सन की कितनी इनकम है और वो इनकम किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूटेड है, किस तरीके से हर पर्सन उस इनकम को शेयर कर रहा है, एक कंट्री की टोटल इनकम किस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट पर्सन में शेयर हो रही है, कि इनकम का इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है या अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है, ये भी हम कंसीडर करते हैं। इसी से हमें किसी कंट्री की प्रॉस्पेरिटी के बारे में पता चलता है। ठीक है, Third is, beside size of per capita income, what other property of income is important in comparing two or more societies? मतलब इनकम की और क्या-क्या चीजें, पर कैपिटा इनकम यानी कि एवरेज इनकम तो हम कैलकुलेट कर लेते हैं, उसके अलावा मैंने आपको स्टार्टिंग में ये टॉपिक समझाया बच्चों कि पर कैपिटा इनकम के अलावा यानी कि एवरेज इनकम के अलावा हम और क्या-क्या चीजें कंसीडर करते हैं दो कंट्रीज या दो स्टेट्स को कंपेयर करने के लिए। एवरेज इनकम के साथ-साथ डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम को भी हम कंसीडर करते हैं। तो यहाँ पर आप मेंशन कर दो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम, और वो कंट्री डेवलप्ड कंट्री कंसीडर की जाएगी जहां पर इनकम का डिस्ट्रीब्यूशन क्या होगा, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होगा। ठीक है, तो एवरेज इनकम और per capita income is important but not only the criteria for development. सिर्फ यही क्राइटेरिया हम नहीं लेके चलते कंट्रीज को कंपेयर करने के लिए कि कंट्री डेवलप्ड है या अंडर डेवलप्ड है। Along with average income, equitable distribution of income in a country should also be considered. ठीक है, एवरेज इनकम के अलावा डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम भी हमें कंसीडर करनी होती है कि एक पर्टिकुलर कंट्री के अंदर इनकम का डिस्ट्रीब्यूशन इक्वल है या अनइक्वल है, ताकि हम एक पर्टिकुलर कंट्री को डेवलप्ड या अंडर डेवलप्ड की की कैटेगरी में कंसीडर कर सकें। ठीक है, Next question is, suppose records show that average income in a country has been increasing over a period of time. अगर हमें कुछ डाटा मिला, डाटा से हमें ये पता चला कि किसी भी कंट्री की एवरेज इनकम है ना वो अलग-अलग ईयर्स में इंक्रीज होती जा रही है। From this can we conclude that all sections of the economy have become better? अब देखो कोई कंट्री है, उस कंट्री के अंदर एवरेज इनकम जो है वो कॉन्टिन्यूसली इंक्रीज होती जा रही है अलग-अलग सालों का जब हमने डाटा उठाया तो, ठीक है। तो हम क्या ये कंक्लूड कर सकते हैं कि उस कंट्री के हर सेक्टर, मतलब एवरेज इनकम ज्यादा है तो हम कहेंगे कंट्री डेवलप्ड है, तो हम क्या इसके बेसिस पे ये भी कह सकते हैं कि उस कंट्री का हर सेक्टर भी डेवलप्ड है, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है कि उस कंट्री में इनकम का जो डिस्ट्रीब्यूशन है, एवरेज इनकम जो इंक्रीज हो रही है, अब उस इनकम का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो इक्वल है या अनइक्वल है। अगर प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी सभी सेक्टर्स में इनकम का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो इक्वल होगा तो यानी कि कंट्री के डेवलपमेंट के साथ साथ हर सेक्टर भी डेवलप्ड हो रहा है, ठीक है। हर सेक्टर को हम डेवलप्ड सेक्टर बोलेंगे। लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है ना कि एवरेज इनकम भले ही ज्यादा हो लेकिन कोई एक सेक्टर ऐसा हो जिसकी मतलब जिसके अंदर इनकम का डिस्ट्रीब्यूशन बहुत ही कम है। दो सेक्टर्स हैं जिनके अंदर इनकम का डिस्ट्रीब्यूशन बहुत हाई है, उनके अंदर बहुत ज्यादा इनकम है, लेकिन एक थर्ड सेक्टर है जहां पर इनकम बहुत ही कम है। जैसे कि हमने लास्ट क्लास में एग्जांपल लिया था A country and B country. A country के अंदर क्या है, सभी लोगों के अंदर इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है इनकम का, ठीक है। बी कंट्री ऐसी थी जिसमें कुछ लोग तो एक्सट्रीमली पुअर हैं और कुछ लोग एक्सट्रीमली हाई हैं, मींस एक्सट्रीमली रिच हैं, तो यानी कि वो अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है। तो यानी कि ऐसा भी तो हो सकता है ना कि एक कंट्री के अंदर अलग-अलग सेक्टर हैं, उनमें से कुछ सेक्टर ऐसे हों जो एक्सट्रीमली पुअर हों और कुछ सेक्टर एक्सट्रीमली रिच हों, ठीक है। तो यानी कि सिर्फ एवरेज इनकम के बेसिस पे हम ये नहीं कंक्लूड कर सकते कि उस कंट्री के, अ, अंदर जितने भी सेक्टर्स हैं वो सारे सेक्टर्स डेवलप्ड हैं, ठीक है। Illustrate your answer with an example. देखो हम एक पहले तो इसको इलेबोरेट करेंगे क्वेश्चन के आंसर को, ठीक है, एंड देन एग्जांपल भी देंगे कि किस तरीके से हम अपना क्वेश्चन इलेबोरेट कर रहे हैं। All sections of economy में have become better can't be concluded, मतलब हम ये नहीं कह सकते कि कंट्री डेवलप्ड है क्योंकि कंट्री की एवरेज इनकम ज्यादा है। देखो एवरेज इनकम अगर ज्यादा है तो यानी कि एवरेज इनकम अगर ज्यादा होती है तो हम जनरली ये कंक्लूड कर लेते हैं कि कंट्री डेवलप्ड है, तो कंट्री डेवलप्ड हमने कंसीडर कर ली।
हम ये मानकर चले कि ये जो कंट्री है उसकी एवरेज इनकम ज़्यादा है तो यानी कि कंट्री डेवलप्ड है, बट हम ये कंक्लूड नहीं कर सकते कि ऑल सेक्शंस ऑफ इकोनॉमी कि उस कंट्री की इकोनॉमी का हर सेक्शन बेटर है। हम ये कंक्लूड नहीं कर सकते because different sections of economy में हैव बिकम बेटर और वर्स। मतलब ऐसा भी हो सकता है कि उस सेक्टर, मतलब उस कंट्री के अंदर जो अलग-अलग सेक्टर्स हैं उसमें से कुछ सेक्टर तो हैं जो एक्सट्रीमली रिच हों और कोई सेक्टर ऐसा हो सकता है, जैसे हम एग्जांपल अभी लेकर चलेंगे, एग्रीकल्चर सेक्टर सपोज ऐसा है जहां पर इनकम बहुत लो है, ठीक है, तो ऐसा भी हो सकता है। तो कंट्री के डेवलप्ड होने से हम हर सेक्टर की डेवलपमेंट नहीं कह सकते, इसीलिए हमने कहा था कि सिर्फ एवरेज इनकम कंसीडर नहीं करनी, एवरेज इनकम के साथ साथ एक अनदर क्राइटेरिया भी लेकर चलना है अलग-अलग कंट्रीज को कंपेयर करने के लिए, and that is distribution of income. ठीक है, तो कंट्री डेवलप्ड है बट हमें ये तो नहीं पता ना कि कंट्री का हर सेक्टर में इनकम जो है वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड है या नहीं। इसीलिए हमने जब एवरेज इनकम का जो टॉपिक स्टार्ट किया था लास्ट क्लास में, हमने ये पढ़ा था कि एवरेज यूजफुल तो है बट एवरेज जो है उस कंट्री के मींस एवरेज इनकम जो है वो उस कंट्री के अंदर की जो डिस्पैरिटीज हैं, अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम है, उसको हाइड करती है। जिस कंट्री की एवरेज इनकम ज्यादा होती है हम उसको डेवलप्ड, जो वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट्स होती है उसमें उसको डेवलप्ड शो कर दिया जाता है, लेकिन उसके, उस कंट्री के अंदर जो डिस्पैरिटीज हैं, जो अलग-अलग सेक्टर्स में इनकम का अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है, वो तो हाइड हो गया ना एवरेज इनकम से। ठीक है, तो हम एग्जाम्पल लेकर चलते हैं करंट सिचुएशन इन इंडिया, जहां पर average income has increased every year, the services sector has increased very much, जहां पर प्रोडक्शन सेक्टर और सर्विस सेक्टर जो है वो तो बहुत ज्यादा ग्रो कर रहा है, लेकिन जो एग्रीकल्चर सेक्टर है उसके अंदर कोई ग्रोथ नहीं है। यानी कि एग्रीकल्चर सेक्टर की इनकम जो है वो एक्सट्रीमली लो है, बट जो प्रोडक्शन और सर्विस सेक्टर है उसकी इनकम एक्सट्रीमली हाई है। तो यानी कि एवरेज इनकम के बेसिस पे कंट्री को तो डेवलप्ड मान लिया, लेकिन उसके अंदर के सेक्टर्स के बीच में जो इनकम का डिस्ट्रीब्यूशन है वो अनइक्वल है। ठीक है, तो यानी कि एक्चुअल में ये कंट्री डेवलप्ड कंट्री नहीं कंसीडर की जा सकती। Next question is from the text, find out the per capita income level of low income countries as per the World Development Reports. अगर वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट्स को देखें तो जो वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट के बेसिस पे लो इनकम कंट्रीज की का जो पर कैपिटा इनकम लेवल है वो हमने फाइंड आउट करना है। तो ये जस्ट एक डाटा है, वो हमें वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट से ही पता चल सकता है।
Per capita income level of middle income countries as per World Development Report 2006। 2006 की जब हमने वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट देखी तो जो इनकम लेवल है पर कैपिटा इनकम लेवल, यानी कि उस कंट्री के अंदर हर पर्सन के द्वारा जो इनकम अर्न की जा रही है वो कितनी है, between 37,000 and 4,53,000 per annum, यानी कि एक साल में 37,000 से लेके 4,53,000 के बीच में, यानी कि इस अमाउंट से इस अमाउंट के बीच में एक साल में हर पर्सन के द्वारा जो इनकम अर्न की जा रही है उसे हम क्या बोलेंगे, लो। देखो उसको हम क्या बोलेंगे, क्या, क्या क्वेश्चन पूछा हुआ है, income level of low income countries. उन कंट्रीज को लो इनकम कंट्रीज बोलेंगे जिन कंट्रीज में, जिन कंट्रीज के अंदर हर पर्सन के द्वारा एक साल में 37,000 से 4,53,000 तक की अर्निंग की जा रही है हर पर्सन के द्वारा, तो वो कंट्रीज क्या कहलाएंगी, लो इनकम कंट्रीज कहलाएंगी according to world development reports 2006। ठीक है, ये जस्ट एक डाटा है, ये हमने वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट 2006 के अकॉर्डिंग कंक्लूड किया है। ठीक है, नेक्स्ट देखो बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, write a paragraph on your notion of what should India do और achieve to become a developed country. India को क्या करना चाहिए एक डेवलप्ड कंट्री बनने के लिए। ठीक है, इसके रिगार्डिंग हमने अपने सजेशंस बताने हैं। हम इसका सॉल्यूशन देख लेते हैं बच्चों। To become a developed country India के पास क्या-क्या होना चाहिए। एक इंडिया के अंदर इंडिया को डेवलप्ड कंट्री बनाने के लिए पहली बात की इंडिया के अंदर जो इनकम है, एवरेज इनकम है, वो ज्यादा होनी चाहिए, साथ ही इनकम का इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए और अदर फैसिलिटीज भी अवेलेबल होनी चाहिए, यानी कि लोगों के जो डेवलपमेंटल गोल्स हैं वो भी फुलफिल हो, हो जाने चाहिए। ठीक है, पहली बात कि एवरेज इनकम ज्यादा हो, दूसरा इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो इनकम का, एंड थर्ड इज उस कंट्री के लोगों के जो डेवलपमेंटल गोल्स हैं वो फुलफिल हो जाने चाहिए। ठीक है, तो इंडिया को डेवलप्ड बनाने के लिए हमें ये सभी काम इंडिया में होने जरूरी हैं। To become a developed country India should have highly developed economy, developed economy हो यानी कि वहां के लोगों की एवरेज इनकम ज्यादा हो, have advanced infrastructure facilities like better roads, better transport, ठीक है, better medical facilities, better educational facilities. तो ये सारी फैसिलिटीज यानी कि लोगों के जो अलग-अलग डेवलपमेंटल गोल्स हैं वो फुलफिल हो जाने चाहिए। Third is higher per capita income, यानी कि एवरेज इनकम ज्यादा हो, higher general standard of living with enough food to feed the poorest people adequately, यानी कि इनकम का इक्वल, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो। इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन होने का मतलब कि कंट्री के हर पर्सन के पास इतना इतना मनी हो, मींस इतनी इनकम हर पर्सन की हो कि वो अपना लाइवलीहुड इजीली मेंटेन कर सके। ठीक है, समझ में आ गई आपको ये? इसके अंदर तो आप अपने और भी पॉइंट्स मेंशन कर सकते हो, आप अपनी अकॉर्डिंग, जो भी आपके अकॉर्डिंग एक कंट्री की डेवलपमेंट के लिए जो भी होना जरूरी है। ठीक है, क्लियर हो गया। तो बच्चों हमने जो हमारा टॉपिक था that is how to compare different countries और स्टेट्स, ये टॉपिक हमने अपना कंप्लीट कर लिया, सब कुछ समझ लिया, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस कर लिए। अब हम करते हैं next topic that is income and other criteria. अब इनकम एंड अदर क्राइटेरिया यानी कि अब हम कुछ अदर क्राइटेरिया भी देखेंगे इनकम के अलावा। अब तक हमने क्या सीखा कि डिफरेंट कंट्रीज और स्टेट्स को कंपेयर करने के लिए हम इनकम का एक क्राइटेरिया लेके चलते हैं जिसके बेसिस पे हम अलग-अलग कंट्रीज को कंपेयर करते हैं। फिर इनकम के क्राइटेरिया में जब हम इनकम का क्राइटेरिया लेके चलते हैं तो हम क्या करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज की एवरेज इनकम कैलकुलेट करते हैं। फिर एवरेज इनकम तो कैलकुलेट करते हैं, साथ ही हम देखते हैं कि इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन भी होना चाहिए इनकम का। यानी कि अब तक प्रीवियस टॉपिक में हमने सिर्फ इनकम के बेसिस पे जब हम अलग-अलग कंट्रीज को कंपेयर करते हैं तो हमने वो टॉपिक सीखा सिर्फ। अब हमने क्या करना है, इनकम के अलावा जो अदर क्राइटेरिया होते हैं जिसके बेसिस पे हम डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज और डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स को कंपेयर करते हैं, अब हम उन सभी क्राइटेरिया को डिस्कस करेंगे। ठीक है, क्योंकि हमने स्टार्टिंग में यही टॉपिक सीख लिया था कि इनकम एंड अदर गोल्स, कि सिर्फ इनकम ही सफिशिएंट नहीं होती किसी पर्सन की एज वेल एज कंट्री की डेवलपमेंट के लिए। ठीक है, इनकम के अलावा कुछ अदर गोल्स भी होते हैं, यानी कि कुछ अदर नॉन मॉनेटरी चीजें भी होती हैं, नॉन मटेरियल थिंग्स होती हैं जिनको फुलफिल करना जरूरी होता है एक पर्सन की एज वेल एज कंट्री की डेवलपमेंट के लिए। ठीक है, तो हमने इनकम का क्राइटेरिया पूरा टॉपिक कवर कर लिया। अब अदर क्राइटेरियाज को देखेंगे। When we looked at individual aspiration, जब हम किसी इंडिविजुअल की एस्पिरेशन को देखते हैं, इंडिविजुअल गोल्स को कंसीडर करते हैं, तो we found that people not only think of better income but also have other goals. हमने सेकंड टॉपिक में डिस्कस किया था, जब हमने इनकम एंड अदर गोल्स का सेकंड टॉपिक पढ़ा था तो उसमें हमने ये देखा था कि लोगों के सिर्फ इनकम से रिलेटेड गोल्स नहीं होते, सिर्फ मनी एंड मटेरियल थिंग्स ही उनके गोल नहीं है, बल्कि उनके कुछ अदर गोल्स भी हैं जिन्हें हम नॉन मटेरियल थिंग्स के रिगार्डिंग जो उनके गोल्स होते हैं, जैसे कि जैसे कि इक्वालिटी, इक्वालिटी, फ्रीडम, सिक्योरिटी। ठीक है, इक्वालिटी मीन्स उनका डिस्क्रिमिनेशन ना हो उनके साथ, ठीक है, रिस्पेक्ट। तो ये क्या होती हैं, ये चीजें भी हमारे लिए जरूरी होती है ना। जब हमने एग्जाम्पल देखा था जिसमें मैंने आपको बताया था कि अगर आपको कोई जॉब मिले जिसमें इनकम आपको ज़्यादा मिल रही है बट आपके जो अदर गोल्स हैं वो फुलफिल नहीं हो रहे, लाइक आपको इक्वालिटी नहीं मिल रही, आपको फ्रीडम नहीं है, सिक्योरिटी नहीं है जॉब के रिगार्डिंग, और आपकी रिस्पेक्ट भी आपको नहीं मिल रही, तो यानी कि आपके अदर गोल्स तो फुलफिल नहीं हो रहे, तो क्या आप सेटिस्फाई होगे, आपकी डेवलपमेंट हो जाएगी? तो नहीं होगी बच्चों, क्योंकि किसी पर्सन की एज वेल एज किसी कंट्री की डेवलपमेंट के लिए इनकम के अलावा अदर गोल्स भी फुलफिल होने जरूरी हैं, ठीक है। But also have such goals like security, respect for others, equal treatment, freedom, ये सभी चीजें भी हम माइंड में रख के चलते हैं जब हम, जब हमारा कोई भी गोल होता है तो, ठीक है। Similarly when we think of a nation और रीजन, सेम वे से इसी चीज को आप ब्रॉड लेवल पे जब आप देखोगे तो नेशन या कंट्रीज में और स्टेट्स में भी ऐसा ही होता है। वी में बिसाइड्स एवरेज इनकम, अब तक जो हमने टॉपिक पढ़ा कि एवरेज इनकम के बेसिस पे हम कंट्रीज और स्टेट्स को कंपेयर कर रहे हैं, तो सिर्फ एवरेज इनकम ही एक क्राइटेरिया नहीं है, इसके अलावा भी कुछ क्राइटेरिया होते हैं, यानी कि हर नेशन के लोगों के मीन्स नेशन के अंदर भी कुछ अदर क्राइटेरियाज हम लेके चलते हैं उनको कंपेयर करने के लिए। Besides average income think of other equally important attributes, यानी कि इनकम के अलावा हमें अदर, अदर एट्रीब्यूट्स जो कि इक्वली इंपॉर्टेंट है, जिस तरीके से इनकम हमारे लिए जरूरी है, तो वो अदर एट्रीब्यूट्स भी कंसीडर करने होते हैं किसी भी नेशन को डेवलप्ड या अंडर डेवलप्ड कंसीडर करने के लिए, ठीक है। समझ में आ रहा है आपको? चलो, what could these attributes be. अब वो एट्रीब्यूट्स कौन कौन से होते हैं, वो एट्रीब्यूट्स क्या हैं? हमने कहा ना कि अदर एट्रीब्यूट्स भी हमें कंसीडर करने होते हैं इनकम के अलावा, कि हमने कंट्रीज को एवरेज इनकम के बेसिस पे तो कंपेयर कर लिया, बट कुछ अदर एट्रीब्यूट्स भी हैं। वो एट्रीब्यूट्स क्या हैं? Let us examine through this and, let us examine this through an example. एक टेबल आपको गिवन है बच्चों, 1.3 टेबल, देखो यहाँ पर आपको टेबल 1.3 गिवन है, ठीक है। Gives the per capita income of Haryana, Kerala and Bihar. Haryana, Kerala and Bihar ये तीन स्टेट्स हैं अलग अलग, इनकी पर कैपिटा इनकम आपको इस टेबल के अंदर गिवन है। देख रहे हो आप, देख पा रहे हो बच्चों इस पिक्चर के थ्रू, ठीक है। ये अलग अलग स्टेट्स हैं, यहाँ पर अलग अलग स्टेट्स की पर कैपिटा इनकम है, यानी कि per capita income means average income, average income means उस कंट्री के पर पर्सन के द्वारा कितनी इनकम कमाई जा रही है एक साल में, यानी कि total income of that particular state divided by total population of that state.
ठीक है, किसी पर्टिकुलर एरिया की एवरेज इनकम निकालना चाहते हो या फिर सपोज आप फाइव फ्रेंड्स हो, आप स्मॉल लेवल पे चीजों को सीखो एंड देन उसको लार्ज लेवल पे अप्लाई करके देखो। फाइव फ्रेंड्स की आप एवरेज इनकम निकालना चाहो तो आप क्या करोगे, हर फ्रेंड के द्वारा जो भी इनकम कमाई जा रही है, हर पर्सन की इनकम, पांचों की इनकम का टोटल कर लो, टोटल इनकम आ जाएगी। उसको आप, आप पांच फ्रेंड्स हो तो फाइव से डिवाइड कर दो, तो जो आपका आंसर आएगा वो क्या आएगा कि पर पर्सन के द्वारा कितनी इनकम कमाई जा रही है, यानी कि total income divided by population, total population. ठीक है, तो वो क्या होती है आपकी एवरेज इनकम और पर कैपिटा इनकम। तो ये आपको क्या कह रहा है आगे, we can take it to be the per capita income of the state. ठीक है, हर स्टेट की आपको पर कैपिटा इनकम गिवन है, एवरेज इनकम गिवन है। We find that of the three, अब तीनों में से तीनों को देख के आप क्या कह सकते हो कौन सा स्टेट जो है वो डेवलप्ड है। आप देखोगे हरियाणा की पर कैपिटा इनकम सबसे ज्यादा है, देन केरला की है एंड देन सबसे कम किसकी है, बिहार की। तो आप क्या कह सकते हो बच्चों, we find that of the three Haryana has the highest per capita income, ठीक है, and Bihar is at the bottom, और बिहार की सबसे कम है। ठीक है, तो आप क्या कंक्लूड करोगे कि जो हरियाणा है, हरियाणा स्टेट वो ज्यादा डेवलप्ड है। ठीक है, तो ये तो आपने सिर्फ इनकम के बेसिस पे इन तीनों स्टेट्स को कंपेयर कर लिया, और इनकम के बेसिस पे किस तरीके से कंपेयर किया, एवरेज इनकम कैलकुलेट करके, यानी कि उनकी per capita income find out करके। ठीक है, इनकम के बेसिस पे तो आपने कंपेयर कर लिया। This means that on an average a person in Haryana earned one lakh eighty thousand one hundred seventy four in one year, whereas on an average, on an average, क्योंकि हम एवरेज इनकम ये लेकर चल रहे हैं ना, हरियाणा के की जो एवरेज इनकम है यानी कि पर कैपिटा इनकम है वो इतनी है, यानी कि हरियाणा के हर पर्सन के द्वारा एक साल में एक लाख अस्सी हजार एक सौ चौहत्तर रुपए अर्न किए जा रहे हैं। ठीक है, ऑन द अदर हैंड जब हमने बिहार की एवरेज इनकम कैलकुलेट करी तो इससे हमें क्या पता चला कि ऑन एन एवरेज बिहार का हर पर्सन एक साल में कितनी मनी अर्न कर रहा है, thirty four thousand four hundred nine. ठीक है, so if per capita income were to be used as a measure of development तो Haryana will be considered the most developed. ठीक है, एंड बिहार जो होगा वो लीस्ट डेवलप्ड माना जाएगा। ये तो अभी तक आपने जो प्रीवियस टॉपिक पढ़ा उसी का ही कॉन्सेप्ट अब तक अपने हमने अप्लाई किया, क्योंकि हम इनकम एंड अदर क्राइटेरिया का टॉपिक पढ़ रहे हैं, तो इनकम क्राइटेरिया भी हमने रिवाइज कर लिया। अब हम आगे की क्लास में बच्चों जो हम अदर क्राइटेरिया के बेसिस पे अलग-अलग स्टेट्स को कंपेयर करते हैं ना, वो हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो अब तक हमने इनकम एंड अदर क्राइटेरिया का जो टॉपिक है उसमें से इनकम क्राइटेरिया दोबारा से हम हमारा रिवाइज हो गया। अब हम नेक्स्ट क्लास में अदर क्राइटेरिया को डिस्कस करेंगे कि कौन-कौन से अदर क्राइटेरिया होते हैं अलोंग विद एवरेज इनकम, और क्या-क्या चीजें हम कंसीडर करते हैं कंट्रीज को कंपेयर करने के लिए और, और स्टेट्स को कंपेयर करने के लिए। ठीक है, तो बच्चों आज के लिए इतना ही। इसको अपने आपने एनसीईआरटी बुक से रिवाइज करना और जो जो एडिशनल पॉइंट्स मैं आपको बता रही हूँ, जैसे हमने क्वेश्चंस डिस्कस किए थे उनके जितने भी आंसर्स हमने डिस्कस किए वो आपने अपनी नोटबुक में नोट डाउन करने हैं साथ के साथ और उनको रिवाइज करना है, ठीक है। तो बच्चों मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में एक नए कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए good bye, thank you so much.